Welcome students, yogatmak aankaln number तीन OCR आधारित आप सभी के 29 और 30 अप्रैल को होने वाला है। कक्षा छः सात के लिए ये मैं पेपर लेकर के आया हूँ, तो ज़रूर आप इसको देखिए, क्योंकि कक्षा आठ और पाँच बोर्ड एग्जाम है तो उसके नहीं होगा। छः और सात के OCR आधारित आकलन होने वाला है उनतीस और तीस को। तो गणित का ये आकलन आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इस वीडियो को पूरा देखिए, मैं आपको हल करवाऊंगा और कैसा पेपर आपके आएगा वो आपको दिखाऊंगा। साथ ही आप चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो ज़रूर करिएगा। धन्यवाद। चलिए यहाँ पर शुरू करते हैं। सबसे पहला है, निम्न में से कौन सा विकल्प सत्य है? तो यहाँ पर आपको देखना है सत्य कौन सा। ये चिन्ह आपको बताता है कि इधर की संख्या बड़ी है, तो आप देख सकते हैं कि छः हज़ार दो सौ चौंतीस और छः हज़ार तीन सौ बयालीस, तो देखिए ये बड़ी है क्या? नहीं है, तो ये गलत हो जाएगा। ठीक है, ये भी नहीं होगा, इस पर कुछ नहीं करना है। तीन हज़ार अस्सी, तीन हज़ार आठ बड़ी है, ये भी चिन्ह इधर है, ये बड़ी होनी चाहिए, ये भी नहीं है तो ये भी गलत हो जाएगा। चार हज़ार दो सौ चौंतीस बड़ी है, चार हज़ार दो सौ तैंतालीस ये भी नहीं है, और उन्नीस सौ नौ बड़ी है, एक हज़ार निन्यानवे से, ये राइट हो जाएगा। आपको इसमें राइट करना है, ये भूलवंश इसमें राइट कर दिया तो ये नहीं होकर के ये वाला हो जाएगा। ठीक है, तो आपको इसमें राइट निशान करना है, बाकी में कुछ भी नहीं करना है। ठीक है, अगला पूछा है संख्या आठ हज़ार नौ सौ पैंसठ में अंक नौ और छः के स्थानीय मान का अंतर बताना है। तो नौ का स्थानीय मान कितना है? नौ सौ है, और छः का कितना है? साठ है। तो नौ सौ में से साठ घटाएंगे तभी अंतर आएगा, तो आठ सौ चालीस, आठ सौ चालीस यहाँ पर लिखा हुआ है, इसके ऊपर आपको राइट कर देना है। इस तरह से करना है आपको, ठीक है ना। अगला है गुणा कीजिए, पैंतालीस गुना इक्कीस, यानी इक्कीस का गुना पैंतालीस से करने पर उत्तर आएगा आपका नौ सौ पैंतालीस। तो यह आपका राइट आंसर इसमें लगा देना है। इसका आप गुणा साइड में या आपके पास में जो भी एक्स्ट्रा पेज होगा वहाँ पर आप इसको कर सकते हैं। पिचहत्तर को नौ से विभाजित करने पर क्या शेषफल आएगा? नौ का भाग बोलिए, नौ का पहाड़ा बोलिए, तो आठ नब्बे बहत्तर, यानी पीछे तीन बचते हैं, तो यहाँ पर आपके तीन पर राइट कर देना है। अगला है छः सौ अड़तालीस का गुणा जीरो से करने पर क्या मान आएगा? जीरो को किसी से भी गुणा करते हैं तो जीरो हो जाती है, तो यहाँ पर जीरो यानी शून्य आपको कर देना है। पिचहत्तर भाग एक, एक का भाग किसी में तो वही संख्या आती है, तो पिचहत्तर के अंदर एक का भाग दिया तो क्या आ जाएगा? पिचहत्तर आ जाएगा, ये आपके राइट हो जाएगा। अगला पूछा यदि एक पेंसिल का मूल्य चार रुपये है तो एक दर्जन पेंसिलों का मूल्य, एक दर्जन में बारह वस्तुएं होती तो बारह का गुणा चार से यानी बारह का पाड़ा चार बार बोलो तो क्या आ जाएगा? अड़तालीस रुपये आ जाएगा। भिन्न पाँच बटे छः, एक बटे छः, तीन बटे छः और चार बटे छः में सबसे बड़ी भिन्न है। बड़ी भिन्न जब हर समान हो तो अंश बड़ा हो वही बड़ी होती है, तो पाँच बटे छः इसमें बड़ी हो जाएगी, इस पर राइट कर देना है। अगला पूछा है आपको, सुनील ने एक दुकानदार से सात किलोग्राम घी खरीदा, घी का भाव पाँच सौ पंचानवे रुपये प्रति किलोग्राम है। सुनील दुकानदार को घी के कितने रुपए देगा? तो पाँच सौ पचानवे गुणा आपको सात से करना है। पाँच सौ पचानवे का गुणा आप सात से करेंगे तो आपका उत्तर आएगा, वो आएगा चार हज़ार एक सौ पैंसठ रुपये। ठीक है, इसको आप करके भी देख लीजिएगा और इस तरह का सवाल ही आपको पूछा जाएगा। अगला पूछा है परीक्षा में एक सौ चौवालीस विद्यार्थियों को बारह कमरों में बैठाया गया है, प्रत्येक कमरे में विद्यार्थियों की संख्या समान है, प्रत्येक कमरे में कितने विद्यार्थी होंगे? देखिए बारह का पहाड़ा बोलेंगे आप तो बारह ढाई एक सौ बीस और फिर बारह और बारह दो बार बोलेंगे तो बारह दूने चौबीस, तो कितना दो बार तो ये हो गया, दस बार ये हो गया, तो कितनी लाइनें हो गई, बारह लाइनें हो गई। तो यहाँ पर आपको बारह पर राइट कर देना है। या आपको यदि वर्ग संख्याओं की ज्ञान है तो आपको पता होगा बारह का वर्ग होता है एक सौ चौवालीस, तो भी बारह आ जाएगा। तो इस तरह से ये दस क्वेश्चन का पेपर आया है। हो सकता है आपके पंद्रह क्वेश्चन का आ जाए, बीस का आ जाए, तीस का भी आ सकता है, क्योंकि तीस नंबर का ही आपके पेपर होने वाला है। तो ये पेपर की पीडीएफ भी आप प्राप्त करना चाहें तो डिस्क्रिप्शन के अंदर टेलीग्राम ग्रुप का लिंक है, ज्वाइन कर सकते हैं और वहाँ पर आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। धन्यवाद, जय हिंद, वंदे मातरम।